Hello and welcome to online Adda for study one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर कोई भी अपडेट है वो सबसे पहले प्रोवाइड की जाती है। जैसा कि आप सभी को पता ही चल गया हो, कल रात को भी दोस्तों मैंने दस बजे के बाद भी आप सभी को अपडेट प्रोवाइड कर दी थी। जो भी अपडेट निकल करके आती है आप सभी को सबसे पहले प्रोवाइड करने का जो वादा किया दोस्तों पूरा करने के लिए हम लोग जुड़े होते हैं। तो एक बार फिर से मैं आप सभी के बीच हाजिर हूँ दोस्तों एक नई प्राइमरी वैकेंसी के बारे में बात करने के लिए। टेट दो हज़ार उन्नीस के बाद में दोस्तों आएगी एक नई वैकेंसी। अब कितनी होगी, वो पचपन हज़ार ही होगी, इस पर हम बात करेंगे। पदों की संख्या पर भी हम बात कर लेंगे। साथ में मुद्दा कट ऑफ को लेकर सरकार एक्टिव। जी हाँ दोस्तों, कई दिनों से इस बात को मैं कह रहा था कि भाई सरकार एक्टिव नहीं है, सरकार डीएक्टिव हुई पड़ी है, सरकार के खिलाफ हमें कुछ कदम उठाने पड़ेंगे। तो उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए दोस्तों एस सी आर टी पर धरना जो है शुरू हो चुका है। लगभग थोड़ी देर में धरना शुरू होने वाला है, कुछ ही पलों का दोस्तों इंतजार और धरना शुरू हो जाएगा। जहां पर दोस्तों धरना सिर्फ और सिर्फ एक निवेदन है, जिस चीज़ को लेकर दोस्तों उन्होंने ये एजी साहब के लिए और साथ में डबल बेंच में पैरवी करने के लिए और सरकार को पूरे तरीके से उनहत्तर हज़ार के लिए एक्टिव करने के लिए, जो कि कल भी देखने के लिए मिला। कल दोस्तों मीडिया सोर्सेज पे भी दिखाया जा रहा था कि भाई उनहत्तर हज़ार को लेकर सरकार की पहली प्राथमिकता है, सरकार चाहती है उनहत्तर हज़ार को क्लियर कराना। और आज भी दोस्तों वही चीज़ें आप सभी के सामने हैं। दूसरी तरफ अगर हम बात करें अड़सठ हज़ार पाँच सौ की बाईस हज़ार सीटों को लेकर सुनवाई दोस्तों आज, और साथ में सीएम को भर्ती के लिए खून से लिखे पत्र, ऐसा मत किया करो भाई। देखो भर्तियाँ हो आएंगी जाती रहेंगी, आप इस तरीके से अपना खून को जो है वेस्ट मत करिए, क्योंकि अगर ऐसे करते रहे तो लाखों भर्तियाँ दोस्तों आप सभी को पता है कोर्ट के अंदर फंसी हुई हैं। तो ऐसा कोई भी कदम ना उठाए। लेकिन अड़सठ हज़ार पाँच सौ में बाईस हज़ार सीटें बची हुई हैं, सुनवाई शुरू होने वाली है दोस्तों आज आप सभी को पता है कोर्ट नंबर तेईस के अंदर। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, कोई ये मत कहना यार मैंने बहुत बार ये वाली बात बोली है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ की बाईस बाईस हज़ार सीटों को उसमें जोड़ दो, कभी नहीं हो सकता, ना होगा। कम से कम मैंने तीन सौ से चार सौ बार ये बता दिया, फिर भी मुझे कमेंट नीचे देखने के लिए मिलते हैं कि उनहत्तर हज़ार में एड ऑन हो सकती हैं। कभी नहीं हो सकती, कोई भी नहीं कर सकता, प्रधानमंत्री जी भी नहीं कर सकते हैं। तो आप इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि बाईस हज़ार सीटें जो भी अड़सठ हज़ार पाँच सौ की बची हुई हैं, बाईस हज़ार से थोड़ी ज़्यादा है, वो दोस्तों उनहत्तर हज़ार में एड ऑन नहीं होंगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो ये दोस्तों आप सभी के सामने अवेलेबल है, जो यहाँ पे लिखा हुआ आलोक कुमार दोस्तों जो याचिका डाली हुई है छः हज़ार दो हज़ार उन्नीस दोस्तों आप सभी के सामने याचिका है, इसकी सुनवाई होने वाली है। डेली कॉजेस्ट में आठवें नंबर पर दोस्तों ये केस है। दो मिनट इसमें मैं आप सभी को समझा दूँ। कोर्ट नंबर तेईस के अंदर जस्टिस राजेश सिंह चौहान जिन्होंने मुद्दाई कट ऑफ पर अपना डिसीजन दिया था, वही इस केस की सुनवाई कर रहे हैं। फ्रेश केसेस की सुनवाई होने के बाद दोस्तों इस केस को सुनाया जाएगा। इससे पहले भी दोस्तों इसकी दो डेट लग चुकी है जिसमें कोई भी इसकी सुनवाई नहीं हो पाई, क्योंकि वहाँ पर ये चालीस या पैंतालीसवें नंबर पर लगा हुआ था, जिस वजह से इसकी सुनवाई नहीं हुई। तो क्या आज इसकी सुनवाई होगी, उस पर भी हमारी नज़रें बनी होंगी और जो भी जैसी भी अपडेट यहाँ से निकल करके आएगी शाम तक आप सभी को प्रोवाइड कर दी जाएगी। साथ में दोस्तों अगर हम बात करें कि आज दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट दिन है, वो ये है कि दोस्तों कि सत्ताईस तारीख को धरना हो रहा है।
धरने को लेकर भी दोस्तों जो भी आप सभी के बीच जानकारी उपस्थित होगी वो करा दी जाएगी। साथ में जो उनहत्तर हज़ार की कॉज लिस्ट को लेकर छात्र पूछ रहे थे कि सर अभी आई कि नहीं आई, अभी तक दोस्तों कोई कॉज लिस्ट नहीं आई है। एक्सपेक्टेड डेट मैंने आपको अट्ठाईस बताई थी, अब उनतीस भी हो सकती है वो तीस भी हो सकती है, लेकिन अभी श्योर नहीं है, इसलिए दोस्तों मैंने आप सभी को नहीं बताया। हालांकि अट्ठाईस तारीख की एडिशनल कॉज लिस्ट नहीं आई है अभी तक। अगर उसके अंदर हमारा केस होता है तो हो सकता है दोस्तों कल ही हमारी सुनवाई हो। जिस तरीके से सरकार एक्टिव दिखाई दे रही है तो सरकार दोस्तों इस पर भी कदम उठा सकती है एजी साहब को भेजने के लिए। तो आज एस सी आर टी के ऊपर दोस्तों छात्रों की एक ही डिमांड होगी कि उनहत्तर हज़ार को जल्दी से जल्दी कंप्लीट कराया जाए। साथ में दोस्तों वहाँ पर जो है एजी साहब को बुलाने के लिए जो चीज़ें कही जा रही हैं, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि कल जो मीडिया में आया उस पर विश्वास नहीं करना चाहिए। अभी दोस्तों अभी तक सरकार जो एक्टिव नहीं थी तो धरना जो है ढीला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। धरने के लिए आप गए दोस्तों, इतना समय निकाल के आप वहाँ पहुँच चुके हैं ज़्यादा से ज़्यादा संख्या के अंदर, तो धरने पर दोस्तों आप सभी ध्यान दीजिए, अच्छी चीज़ें हैं। अगर धरना दोस्तों रुकना नहीं चाहिए, लेकिन जो सरकार का दोस्तों एक्टिव नजर आ रही है वो कहीं ना कहीं एक दिन पहले ही नजर आई है, तो इससे साफ हो जाता है कि कहीं ना कहीं सरकार भी इस बात को समझती है। अगर धरना हुआ है, अगर धरने के लिए छात्र आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं अब सरकार को इस पर एक्शन लेना पड़ेगा। और साथ में दोस्तों जो बेसिक शिक्षा मंत्री के नए मंत्री बने हैं सतीश द्विवेदी जी, उनकी तरफ से बयान आने शुरू हुए। अच्छी चीज़ है, कहीं ना कहीं दोस्तों उनके आने के बाद से भी कहीं ना कहीं बेसिक में सुधार की उम्मीद लगाई जा रही थी, क्योंकि दोस्तों वो खुद एजुकेटेड हैं, उनकी वाइफ भी दोस्तों एजुकेटेड है। तो इस बात को लेकर आप बिल्कुल परेशान ना हो। जो अब बयानबाजी आ रही है दोस्तों, या जो भी बयान आप सभी के सामने आए वो बयान आ नहीं रहे हैं, वो बयान निकलवाए जा रहे हैं, आप समझ सकते हैं। क्योंकि ये दोस्तों बयान कल ही क्यों आया, इस बात को लेकर आप सभी समझ सकते हैं। जो लोग इस बात को ये सोचेंगे भाई धरना को रोकने के लिए, देखो हो सकता है कि आप लोगों के मन में ऐसा है कि धरना को रोकने के लिए, ऐसा नहीं है। आप सभी दोस्तों धरना देने गए, इसीलिए बयानबाजी होनी शुरू हुई है, क्योंकि उनको पता है कि अब छात्र दोस्तों आक्रोश आ चुका है। हालांकि फिलहाल दोस्तों जो किया गया है धरना प्रदर्शन, वो बिल्कुल शांतिपूर्वक धरना है। ये सरकार तक बातें पहुंच चुकी है, लेकिन फिर भी सरकार की तरफ से बयान आना है अच्छी चीज़ें हैं। आने वाले समय में दोस्तों उनहत्तर हज़ार के लिए मैं कहूँगा बहुत अच्छी चीज़ है, जो कि दोस्तों सरकार की तरफ से ये एक्टिव मोड देखने के लिए मिला है। बिफोर बारह घंटे पहले ही दोस्तों सरकार ने बयान दे दिया, सरकार की तरफ से बयान मिला और उसके थोड़ी ही देर पहले दोस्तों जो है बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने शपथ ली थी और साथ में दोस्तों कार्यभार भी संभाला था जो जो कि बेसिक शिक्षा का था। तो फिलहाल दोस्तों देखते हैं कि आने वाले समय में जो अगली सुनवाई होने वाली है वो अभी अट्ठाईस उनतीस इस तीनों दिनों में से कभी भी हो सकती है, क्योंकि तीनों की अभी एडिशनल कॉज लिस्ट नहीं आई है और कुछ की डेली भी नहीं आई है। जैसे ही दोस्तों कॉज लिस्ट आएगी मैं आप सभी को बता दूंगा, लेकिन क्या उसके अंदर अब एजी साहब पहुँचेंगे और आज का जो धरना होने वाला है वहाँ पर दोस्तों किस तरीके से आश्वासन देखने के मिलेगा, क्या रिटर्न में कोई चीज़ें दी, दी जाएंगी जिससे कि दोस्तों छात्रों में दोस्तों आज जो धरना किया जाए वो बिल्कुल वहाँ से संतुष्ट होकर अपने अपने घर को वापस आएंगे। ये तो आज आपको शाम तक ही पता चलेगा, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कुछ ही समय में धरना शुरू होने वाला है, जहां पर दोस्तों जो है डिमांड रखी जाएंगी जो कि मैंने आप सभी को बता दी है। लेकिन अब हम बात करते हैं प्राइमरी टेट दो के बारे में। प्राइमरी में अब आएगी दोस्तों नई वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, नई वैकेंसी की तैयारियाँ शुरू हो चुकी है, उस पर भी हम बात कर लेते हैं। कल दोस्तों एक मीटिंग हुई थी सतीश सतीश द्विवेदी जो द्वारा ली गई थी, जिसके अंदर लोगों ने बोला था कि कल की जो मीटिंग हुई है वहाँ पर तो भर्ती की कोई बात ही नहीं, तो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। यहाँ दोस्तों लिखा हुआ है कि विभाग में रिक्त पदों को न्यायालय के विचाराधीन है, कोर्ट में केस है, तबादले पर भी चर्चा की गई। तो कहने का मतलब है जो दोस्तों भर्तियां कोर्ट के अंदर फंसी हुई हैं उन पर भी दोस्तों कल जो है बात की गई, तभी दोस्तों बयान देखने के लिए मिले। और साथ में विभाग में रिक्त पदों को जो है न्यायालय के विचाराधीन भी बताया, जैसे कि आप सभी को अड़सठ हज़ार पाँच सौ के जो रिक्त पद फंसे हुए हैं उन पर भी यहाँ बात की गई। तो मैंने आप सभी को बता दिया था कि भाई उसको तो लेकर कोई नई वैकेंसी ही आएगी, यही एक सरकार के पास विकल्प है, दूसरा कोई विकल्प सरकार के पास नहीं है। तो ये वाली बात तो मैंने आप सभी को पहले ही बता दी थी। लेकिन अब हम दोस्तों यहाँ समाचार पत्रों के माध्यम से भी दोस्तों खबरें निकल कर के आई कि उनहत्तर सहायक अध्यापक भर्ती को लेकर कल करेंगे धरना एस सी पर। कार्यालय पर धरना होने के बाद अभ्यर्थी धरने के बाद सौंपेंगे ज्ञापन, समस्याओं को लेकर सीएम से मिले मिलने की करेंगे मांग और 28 अगस्त को लखनऊ खंडपीठ में सुनवाई राज्य महाधिवक्ता से करेंगे अपील। जी हाँ दोस्तों, 28 को भी जो डेट मैंने आपसे को एक्सपेक्टेड बताई, लेकिन अभी कॉजेस नहीं आई है, इसलिए मुझे उम्मीद है कि क्या पता कहीं एक दिन आगे ना बढ़ जाए। रोज़ एक सवाल देखने के लिए मिलता था, क्या सर प्राइमरी में नई वैकेंसी आएगी? मैंने दोस्तों एक बार आपको बताया भी था कि पचपन हज़ार के आसपास वैकेंसी आप सभी की आएगी। लेकिन आजकल होता क्या है दोस्तों, जब हम ऐसी चीज़ें बता देते हैं तो कुछ लोग क्या करते हैं कि उनको नेगेटिव लेना ले जाने की कोशिश करते हैं। तो कुछ महाशयों ने बोला कि भाई ऐसी कोई वैकेंसी नहीं आने वाली, दो तीन साल तक कोई वैकेंसी नहीं आएगी। तो एक अखबार ने भी निकाल दिया कि पाँच साल तक कोई वैकेंसी नहीं आएगी, पाँच छः लाख टेट युवा बेरोजगार बैठे हुए हैं। अब उसी अखबार ने तो दोस्तों आप सभी के सामने बोल दिया है कि टी टी अक्टूबर में शिक्षक भर्ती अगले बस। जी हाँ दोस्तों, वही अखबार आप सभी के सामने, वही यूट्यूबर आप सभी के सामने मैं खड़ा हुआ हूँ, जो कि हमेशा सत्य के साथ आप सभी के साथ खड़ा होता हूँ। मैंने आपको बोला ही था कि वैकेंसियाँ तो आएंगी, लेकिन आप सभी को दोस्तों इंतजार करना पड़ेगा। उस टाइम ये मामला डेस्क के ऊपर था, लेकिन अब दोस्तों ये डेस्क के बाहर आ चुका है, मतलब कल मीटिंग के अंदर ये बारी बातें निकल करके आ रही हैं। तो राज्य की शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 का आयोजन अक्टूबर के अंत में कराए जाने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। वहीं शिक्षक भर्ती परीक्षा अगले वर्ष प्रथम तिमाही कराने के लेकर विचार किया जा रहा है। एक बात बता दूं, ऐसा मत सोचिएगा कि उनहत्तर हज़ार ना होने के बाद दोस्तों उनहत्तर हज़ार से पहले आ जाएगी, नहीं, जैसे ही उनहत्तर हज़ार कंप्लीट हो जाएगी दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, उसके बाद ही ये, ये वाली वैकेंसी आने वाली है। तो परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव ने शासन को टीईटी के लिए जल्द बैठक आयोजित करने का प्रस्ताव दिया है। टीईटी 2019 के लिए सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। अक्टूबर में परीक्षा कराने के बाद से दिसंबर में परिणाम जारी किए जाएगा। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि टीईटी अक्टूबर के अंत तक कराने की जो है प्रस्ताव भेजा गया। शासन में बैठक जारी है और टीईटी कार्यक्रम भी जल्द जारी किया जाएगा। बेसिक शिक्षा परिषद के अधिकारियों ने बताया कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की कमी में मामला उच्च न्यायालय के विचाराधीन है। वहां से निस्तारित होने के बाद अगले वर्ष तक नई शिक्षक भर्ती परीक्षा भी कराई जाएगी। अब दोस्तों सबसे बड़ा सवाल उठता है कि वो पदों की संख्या कितनी होगी। जैसा कि दोस्तों पिछली अपडेट के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया था कि पचपन हज़ार के आसपास वैकेंसी हो सकती है। अब क्या पचपन हज़ार ही होगी कि नहीं होगी, तो इस बात को लेकर मैं आप सभी को बता दूं।
अड़सठ हज़ार पाँच सौ में से लगभग दोस्तों साढ़े बाईस हज़ार के आसपास पद जो है बचे हुए हैं। तो साढ़े बाईस हज़ार पद तो दोस्तों जो बैकलॉग में चले गए उनको दोस्तों उन पर भर्ती होगी। साथ में उनके ऊपर दोस्तों सरकार कितने एड ऑन करती है, क्या उनहत्तर हज़ार में अगर भर्ती साठ पैंसठ पे होती है तो उसमें से क्या कुछ पद जो है बच जाएंगे, या फिर दोस्तों जो है अलग से वैकेंसी के साथ दोस्तों जो साढ़े बाईस हज़ार पद है उसमें सरकार और पद एड ऑन करके नई वैकेंसी निकालेगी। तो दोस्तों पिछले अनुमान के अकॉर्डिंग बताया गया था कि पचपन हज़ार के आसपास वैकेंसी आ सकती है। हो सकता है चार पाँच पदों की, चार पाँच हज़ार पदों की संख्या ऊपर नीचे भी हो। अब डिपेंड करता है दोस्तों सरकार के ऊपर कि सरकार कितने पदों पर संख्या करेगी, लेकिन यहाँ ये बिल्कुल तय हो चुका है कि साढ़े बाईस हज़ार पद जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बचे हुए हैं वो इस वैकेंसी में जोड़े जाएंगे। पिछले कई दिनों बाद मैंने आप सभी को कई दिनों पहले बताया था कि जो बाईस हज़ार पदों की संख्या है अड़सठ हज़ार पाँच सौ की, उन पर सिर्फ और सिर्फ दोस्तों नई शिक्षक भर्ती ही कराई जा सकती है, वो उनहत्तर हज़ार में एड ऑन नहीं होंगे। तो दोस्तों फिलहाल की लेटेस्ट अपडेट आप सभी के सामने निकल कर के आई कि नई शिक्षक भर्ती आ रही है, तो पदों की संख्या हो सकती है कि पचपन हज़ार ही हो। पिछली दोस्तों अपडेट के अकॉर्डिंग क्या पदों की संख्या थोड़ी ऊपर नीचे भी हो सकती है, जैसे कि आप सभी को पता है TGT-PGT में हो गया था कि भाई वहाँ पे छत्तीस हज़ार चार सौ दो करते करते जब अध्याचन लिए गए तो संख्या जो है पच्चीस हज़ार के आसपास आ गई। तो ऐसा भी दोस्तों इसके अंदर देखने के लिए मिल सकता है। तो लेकिन फिलहाल की अपडेट ये है कि नई वैकेंसी आ रही है और नई वैकेंसी आएगी तो कहीं ना कहीं आप सभी के लिए कुछ खुशियाँ ही लेकर के आएगी। इधर दूसरी तरफ दोस्तों TGT-PGT परिणाम को लेकर 2016 का जो परिणाम अटका हुआ उसको लेकर छात्रों ने दोस्तों जो है खून से पत्र लिखा है। ऐसा कुछ ना कहें दोस्तों, आप लोग जो है कोशिश करते हैं, आप इंतजार करिए, जल्द से जल्द दोस्तों इस बात को लेकर आप जो है बिल्कुल आश्वस्त हो जाएं कि आपका रिजल्ट तो आएगा। लेकिन ऐसा कुछ करने से जो अगर आप खून से चीज़ें लिखते हैं तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप सभी के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। तो ऐसी चीज़ें बिल्कुल ना कहें। लगातार दोस्तों आप सभी की बातें उठाई जाएँ, रोज़ आप सभी का जो है न्यूज़ में ये चीज़ें निकल कर के आती हैं, तो इस बात को लेकर दोस्तों आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। तो गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata bye bye and thank you, thank you for watching this video.